T20 World Cup में वार्म-अप मैच जो Canada के साथ कल होने वाला है गाइस, उसका क्या Nepal Team का बेस्ट प्लेइंग 11 हो सकता है, कौन कौन खिलाड़ी को मौका मिल सकता है, क्या बेस्ट प्लेइंग 11 बन सकता है जो कि Nepal Team वार्म-अप मैच अपना Canada के साथ खेलेगा, उसके बाद Nepal Team एक वार्म-अप मैच यूएसए के साथ खेलेगा। ये दो match Nepal Team वार्म-अप मैच खेलेगा, उसके बाद Nepal Team फिर अपना जो मेन मुकाबला है नीदरलैंड के साथ Nepal Team खेलेगा। दो वार्म-अप मैचेस है गाइस, कल पहला वार्म-अप मैच है जो कि वो है Canada के साथ। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे क्या Nepal Team बेस्ट प्लेइंग 11 बन रहा है, किन किन खिलाड़ी को मौका मिल सकता है, किन किन खिलाड़ी को कल Nepal Team देख सकता है, अपना कॉम्बिनेशन देख सकता है कि किन खिलाड़ी को उतारना है, क्या बेस्ट प्लेइंग 11 हो सकता है T20 World Cup के लिए। तो गाइस हम लोग बेस्ट प्लेइंग 11 बनाएंगे, किन किन खिलाड़ी को मौका मिल सकता है, कौन कौन खिलाड़ी बाहर बैठ भी सकते हैं, क्योंकि ये वार्म-अप मैच है, इस मैच का कोई महत्व नहीं है। ये वार्म-अप मैच खाली रखा जाता है गाइस कि अपना प्लेइंग 11 देख ले, अपना तैयारी कर ले, अपना कॉम्बिनेशन देख ले, क्यों क्या कॉम्बिनेशन के साथ उतरना है, कौन सा प्लेइंग 11 के साथ उतरना है, क्या बेस्ट प्लेइंग 11 बन सकता है। ये वार्म-अप मैच का यही मतलब होता है कि अपना प्लेइंग 11 देख लें और अपने आप को वार्म अप कर लें, T20 World Cup के लिए तैयार हो जाएं। इसका मतलब बस इतना ही और इसका मतलब कुछ भी नहीं, इस मैच के मायने कुछ भी नहीं है। बस ये Nepal Team को देखना है, अपना तैयारी करना है T20 World Cup के लिए। T20 World Cup से पहले वार्म-अप मैच खेल के अपना प्लेइंग 11 बेस्ट दिखाना है, बेस्ट प्लेइंग 11 खिलाना है, अपना खिलाड़ियों को समझना है, कौन-कौन खिलाड़ी को खिलाना है, कौन-कौन खिलाड़ी को टीम से बाहर रख देना है, इस वार्म-अप मैच से मालूम हो जाता है। तो गाइस बिना देरी के गाइस वीडियो को लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। बिना देरी के गाइस वीडियो शुरू करते हैं। ये आप लोग को मालूम है कि ओपनिंग करते हुए आसिफ शेख और KushalBhurtel दिखाई देंगे, इसमें कोई चेंजअप नहीं होगा, किसी और दूसरा खिलाड़ी को मौका नहीं मिलेगा। ये ओपनिंग का शुरुआत ये दोनों खिलाड़ी करेंगे। नंबर 3 पे अनिल कुमार शाह को मौका मिलेगा। अनिल कुमार शाह को खिलाना चाहिए, अनिल कुमार शाह को मौका देना चाहिए वार्म-अप मैच में, क्योंकि वो लगातार रन बना के आ रहे हैं, वार्म-अप मैच में अच्छा रन बनाए हुए हैं। जो अभी Nepal Team यूएसए में जो अपने आप को T20 World Cup की तैयारी कर रहा है, उसमें बैक टू बैक 50 भी मारे हुए हैं अनिल कुमार शाह। तो अनिल कुमार शाह को नंबर 3 पे भेजना चाहिए, उनको मौका देना चाहिए। उस खिलाड़ी पे बहुत टैलेंट है, उस खिलाड़ी पे के पास बहुत टैलेंट है और टैलेंट दिखाने के लिए मौका देना चाहिए वार्म-अप मैच में भी और T20 World Cup में भी। अनिल कुमार शाह को गाइस नंबर 3 पे मैं रख रहा हूँ कि उनको खिलाना चाहिए, उनको मौका देना चाहिए। नंबर 4 पे गाइस अपना Rohit Paudel, Nepal का कैप्टन, फ्रंट से लीड करते हैं, अच्छा रन बना के भी आ रहे हैं, उनका फॉर्म भी लगा हुआ है, तो उसी फॉर्म को कैरी करके वार्म-अप मैच हो गया या T20 World Cup हो गया, उसमें परफॉर्म करना जरूरी है। तो फ्रंट से अगर जो भी खिलाड़ी खड़ा हो जाए तो फ्रंट से लीड करना जरूरी है, जैसे Rohit Paudel फ्रंट से लीड कर रहे हैं, आसिफ शेख हो गए, KushalBhurtel हो गए, अनिल कुमार शाह हो गया, अगर शुरुआत मिलता है तो उसका लंबा पारी खेले, लंबा पारी में कन्वर्ट करे ताकि Nepal Team मैच जीते। नंबर पाँच में गाइस कुशल मल्ला, कुशल मल्ला भी रन बना के आ रहे हैं, उनका भी फॉर्म लगा हुआ है, तो उसी फॉर्म को कैरी करना है। कुशल मल्ला बॉलिंग भी गाइस कर लेते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, तो उस बैटिंग उस बॉलिंग से Nepal Team को मैच जिताना पड़ेगा। कुशल मल्ला पे बहुत दारोमदार रहेगा, चाहे वार्म अप मैच ले लो चाहे T20Worldcup ले लो, क्योंकि लेफ्ट हैंडर ये बल्लेबाज हैं, शानदार बैटिंग करते हैं, लंबे लंबे छक्के मारते हैं। तो उम्मीद रहेगा Nepal Team से, कुशल मल्ला से कि से कि लंबे पारी खेले, लंबे हिट मारे और जिम्मेदारी से बैटिंग करे और जिम्मेदारी से बॉलिंग करें। नंबर छः पे गाइस गुलशन झा, गुलशन झा को कोई भूल नहीं सकता, गुलशन झा बेस्ट ऑलराउंडर है Nepal Team का, तो इनको भी दारोमदार रहेगा कि बैटिंग और बॉलिंग से परफॉर्म करके दें और Nepal Team को मैच जिताएं। जब बैटिंग से जरूरत पड़े तो बैटिंग से रन बना के भी देते हैं, बॉलिंग से विकेट लेके देते हैं, बस वही फॉर्म को कैरी करना है गुलशन झा को कि बैटिंग से रन बना के दें या बॉलिंग से विकेट लेके दें। तो गुलशन झा बहुत दारोमदार रहेगा। Canada के खिलाफ जो वार्म अप मैच होने वाला है वो गुलशन झा को बहुत जिम्मेदारी रहेगा बॉलिंग और बैटिंग से Nepal Team को मैच जिताएं। खाली एक ही खिलाड़ी नहीं जिताएगा, पूरा खिलाड़ी परफॉर्म करेंगे तभी जाकर Nepal Team मैच जीतेगा। नंबर सात में गाइस दीपेंद्र सिंह ऐरी। अब दीपेंद्र सिंह ऐरी खेलेंगे नहीं खेलेंगे, उनका इंजरी सही हुआ नहीं हुआ मालूम नहीं है गाइस, लेकिन मैं रख रहा हूँ नंबर सात पे दीपेंद्र सिंह ऐरी को, क्योंकि फिनिशर का रोल अदा कर लेते हैं, बाखूबी अदा कर लेते हैं, तो इन पे जिम्मेदारी रहेगा कि Nepal Team को मैच जिताएं। बॉलिंग बैटिंग फील्डिंग तो शानदार कर ही लेते हैं, जिम्मेदारी से बैटिंग करना जरूरी है दीपेंद्र सिंह ऐरी को, खाली वार्म अप मैच में नहीं, T20Worldcup में भी। नंबर आठ पे गाइस सोमपाल कामी, सोमपाल कामी बेस्ट ऑलराउंडर है, उनको हार्दिक पांड्या भी बोला जाता है, तो इनको जिम्मेदारी रहेगा कि नया बॉल से विकेट लेके दे, जब बैटिंग से उनको मौका मिले तो बैटिंग से भी रन बना के दे, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त बल्लेबाज है, बहुत ज़बरदस्त गेंदबाजी भी कर लेते हैं, नया बॉल से विकेट भी लेके देते हैं, तो दारो मदार रहेगा सोमपाल कामिल पे, बॉलिंग और बैटिंग से परफॉर्म करके दे और Nepal Team को मैच जिताए। जो वार्म अप मैच होने वाला है Canada के खिलाफ कल, जो Nepal Team अपना T20Worldcup का पहला वार्म अप मैच खेलने वाला है Canada के खिलाफ। नंबर नौ पे गाइस करण केसी, करण केसी खेलेंगे क्योंकि उनको तैयारी कराया जाएगा T20Worldcup के लिए, क्योंकि इसमें देखा जाएगा बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या हो सकता है। तो मैं बेस्ट प्लेइंग इलेवन बना रहा हूं और Nepal Team भी बेस्ट प्लेइंग इलेवन का ढूंढेगा, उनका बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या बन रहा है T20Worldcup के लिए। तो करण केसी की जिम्मेदारी रहेगा बॉलिंग और बैटिंग से परफॉर्म करके दे और Nepal Team को मैच जिताए। नंबर दस पे गाइस ललित राजवंशी, ललित राजवंशी को मौका मिलेगा, वो खेलेंगे खेलेंगे क्योंकि Sandeep लामिछाने का वीजा नहीं लगा हुआ है। अगर Sandeep लामिछाने का वीजा लगा होता तो ये ललित राजवंशी बाहर हो जाते हैं और Sandeep लामिछाने को मौका मिलता है। बाकी ललित राजवंशी स्पिनर है, अच्छा स्पिन पे अपने जादू में फंसा लेते हैं, हर बल्लेबाज को अपने स्पिन जादू में फंसा के नचा भी लेते हैं, तो बहुत जिम्मेदारी रहेगा स्पिन डिपार्टमेंट में आके ललित राजवंशी मिडल में आके विकेट लेके दे ताकि Nepal Team मैच जीते। लास्ट जो खिलाड़ी है गाइस वो हर किसी को मालूम है, वो तो लाजिम खेलेंगे खेलेंगे अविनाश बोहरा। अविनाश बोहरा को हंड्रेड परसेंट मौका मिलेगा क्योंकि ये Rohit Paudel के चाहते हैं, उनके लगता है कोई दोस्त यार है, भाई है, ऐसा लग रहा है कि उनको लगातार मौका देते हैं। बिल्कुल खिलाए, कोई मसला नहीं, खिलाना चाहिए। बैकिल यार्कर फेंकने के चक्कर में फुल टॉस बॉल ना फेंके ताकि Nepal Team मैच हार जाए। अविनाश बोहरा को खिलाएंगे, नंबर ग्यारह जो है अविनाश बोहरा है। अब इसमें चेंज भी कर सकते हैं Nepal Team, पूरे खिलाड़ी को बैटर को भी बैटिंग करा सकते हैं, पूरा गेंदबाजों को भी Nepal Team अपना ट्राई कर सकता है, बल्लेबाजों को भी ट्राई कर सकता है। जो बेस्ट प्लेइंग इलेवन था गाइस मैं आपको बता दिया, जो कल वार्म-अप मैच होने वाला है Canada के खिलाफ, पहला match Nepal T twenty world cup का वार्म-अप मैच कल खेलेगा। आप लोग गाइस क्या लगता है कि Nepal Team जीतेगा या नहीं जीतेगा, तो आप कमेंट कर सकते हो, अपना राय दे सकते हो। लेकिन हम उम्मीद रखेंगे कल Nepal Team Canada को हराए, वार्म-अप मैच में अच्छा करे, बल्लेबाज भी अच्छा करे, गेंदबाज भी अच्छा करे और Nepal Team को मैच जिताए। और गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। Thank you for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।